एग्जाम तो पांच को है, मई में है वो तो, लेकिन उससे पहले एक एग्जाम है और वो है मन का संयम। इस साल सेलेक्ट हो रहे हो, आपकी इतनी प्रिपरेशन चल रही है कि आपका इस बार का सिलेक्शन तय है, लिख चुके हो। सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है, सेल्फ मोटिवेशन भी बहुत जरूरी है। कि कोचिंग से जुड़े हुए हो ठीक है, दो साल बाद तुम्हें कोई नहीं पूछेगा कि तुम कितने डिप्रेस्ड हो, दो साल बाद तुम क्या कर रहे हो तुम्हें कोई नहीं बच्चा रुक जा, तनाव में है तुम, इतना तनाव नहीं लेना बेटा, आराम आराम से पढ़ना है। तनाव तो आएगा यार कि yakeenNEET पे पढ़ूं कि कंपटीशन वाला पे पढ़ूं कि इसके वाला पे पढ़ूं कि उसके वाला पे पढ़ूं कि यहाँ पे पढ़ूं कि कहाँ पे पढ़ूं, तो तनाव ही तनाव आ जाता है, कंफ्यूजन बहुत है। अरे उस परीक्षा से पहले तुम्हारी इस चीज की परीक्षा लेता है कि तुम डिसीजन ले सकते हो कि नहीं ले सकते हो। बहुत सारे ऑप्शंस जब सामने हो तो डिसीजन पावर होनी चाहिए, ठीक है। तो वो एग्जाम तो पांच को है, मई में है वो तो, लेकिन उससे पहले एक एग्जाम है और वो है मन का संयम कि क्या देखना है क्या नहीं देखना है, कितना हो चुका है, क्या आप अपनी प्रिपरेशन से सेटिस्फाई हो। ये बहुत सारे मन के ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब आपको ही ढूंढने पड़ेंगे, कोई आपकी हेल्प नहीं करेगा। क्या पता आप इस साल सेलेक्ट हो रहे हो, आपकी इतनी प्रिपरेशन चल रही है कि आपका इस बार का सिलेक्शन तय है, लिख चुके हो। क्या पता कोई चीज इसलिए पढ़ाई जा रही हो वहां पे कि अगले साल के बच्चों के लिए हो। दिमाग लगाओ, सोचो थोड़ा सा, अपने लिए जो बेस्ट है वो करो। मैं हमेशा से बोलता हूं, जो अपने लिए बेस्ट है वही करिए, इधर उधर दिमाग मत लगाओ। अपनी कोचिंग की बात नहीं कर रहा हूं बेटा मैं, सैकड़ों चैनल है पूरी मतलब कोचिंग इंडस्ट्री के जितने चैनल हैं सब यूट्यूब पे हैं अभी। कहीं देखो कि कहीं तुम भटकते ही तो नहीं रह जाओगे। उन अपनी पढ़ाई करो। सेल्फ स्टडी बहुत जरूरी है, सेल्फ मोटिवेशन भी बहुत जरूरी है। कि कोचिंग से जुड़े हुए हो ठीक है, दो साल बाद तुम्हें कोई नहीं पूछेगा कि तुम कितने डिप्रेस्ड हो, दो साल बाद तुम क्या कर रहे हो तुम्हें कोई नहीं पूछेगा, दो साल बाद तुम्हारे पास कोई नहीं आएगा कि बेटा देख आना मैंने रील बनाई है यार, तू मोटिवेट नहीं हो रहा, ले आजा बेटा यार। तुम किसी कॉलेज में बीएससी कर रहे होंगे, कोई नहीं पूछेगा। इसीलिए थोड़े से दिमाग लगा के काम करो, समझो बात को। मैं तो कड़वा ही बोलता हूँ, माफ करना, पर मैं ऐसा ही हूँ।